हेलो फ्रेंड्स, इस ट्यूटोरियल में हम देखेंगे how to remember governor generals and in a easy way with mnemonics. ये GOVERNOR GENERALS जो हैं हिस्ट्री, MODERN HISTORY का बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है और अक्सर हम इनको भूल जाया करते हैं। और हम इस ट्यूटोरियल में देखेंगे कि आप कैसे इनको याद रख सकते हैं और कभी भी आप इनको नहीं भूलोगे। तो देखते हैं कैसे हम याद रखेंगे इनको। तो first of all there comes Warren Hastings. Warren Hastings के लिए हम एक वर्ड यूज रखेंगे हेस्ट। हेस्ट मतलब जल्दी। इसने क्या किया जल्दी जल्दी में, इसने क्या किया, सबसे पहले एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स किए और क्या किया, शिफ्ट कर दिया treasury को Murshidabad से Calcutta की ओर, Murshidabad से Calcutta. तो रेवेन्यू में इन्होंने क्या किया कि देखिए सब कुछ उल्टा पुल्टा कर दिया। रेवेन्यू का काम तो दे दिया Company को, मगर जुडिशरी का काम दे दिया zamindar को। और उसके अलावा क्या किया, वैसे क्या होता है zamindar के पास होता है रेवेन्यू का और जुडिशरी का जो होता है वैसे जजेस या Company के पास होता था, मगर इन्होंने कर दिया उल्टा, रेवेन्यू Company के पास और जुडिशरी zamindar के पास। इस तरह से हम इसको याद रखेंगे HASTING को। और इसके अलावा इन्होंने क्या किया, हर एक district में civil and criminal court establish कर दी। और social reforms में क्या किया, Calcutta Madrasa, मदरसा बनाया इन्होंने इस्लामिक स्टडीज के लिए। तो स्टडीज के लिए मदरसा, जुडिशरी के लिए zamindar, रेवेन्यू के लिए Company. और क्या हुआ, इनकी Pits India Bill जो है उसके कारण इनको रिजाइन करना पड़ा 1785 में। तो इनका पीरियड था 1772 से 1785। इससे नेक्स्ट आ रहे हैं हमारे CORNWALLIS, Lord CORNWALLIS 86 से 93। और इनको हमने याद रखना है कॉर्न्स से, कॉर्न्स जो मक्की होती है उनसे याद करना है, क्योंकि क्या किया इन्होंने, इन्होंने बंगाल की परमानेंट सेटलमेंट कर दी। परमानेंट सेटलमेंट मगर क्या होता है कि पहले क्या होता था, हर साल दोबारा दोबारा Company जो है एक बोली लगती थी, जो सबसे ज़्यादा रेवेन्यू देता था उसको दे दिया जाता था जो कलेक्शन का अधिकार। मगर इन्होंने क्या कर दी, परमानेंट सेटलमेंट कर दी instead of bidder every year. और जुडिशरी में क्या रिफॉर्म किया, इन्होंने रीऑर्गेनाइजेशन कर दी revenue courts की और criminal courts की, और Collectors को डिप्राइव कर दिया उनके जुडिशरी रिफॉर्म से। और इन्होंने इस ढंग से एक नया कंपाइल किया CORNWALLIS Code, CORNWALLIS Code. तो ये कौन से हम याद रखेंगे कि कैसे इन्होंने मक्की में जो कॉर्न्स के फील्ड थे उनको कैसे परमानेंटली उनकी बिडिंग कर दी, और इसके अलावा कैसे इन्होंने जुडिशरी में रिफॉर्म बनाया। इसके अलावा पुलिस में क्या किया इन्होंने, पुलिस zamindar को पहले पुलिस के काम भी दिए हुए थे, उनको ले लिया और पुलिस थाने बना दिए। आपको याद रखना है कि थानों में इन्होंने एक तरह से कौन्स भर दिए। तो अगर इस ढंग से आप विजुअलाइजेशन के साथ याद रखोगे तो आप आसानी से और लंबे समय के लिए इसको याद रख पाओगे। तो कौन्स ने क्या क्या किया, एक मक्की के कौन्स बंगाल में भेज दिए और थानों में कौन्स भर दिए, और इसके अलावा जो था जुडिशरी में भी कौन्स के साथ रिफॉर्म कर दिए। इसके बाद नेक्स्ट जो हमारे आ रहे हैं वो है शोर, जॉन शोर। तो शोर से ही हमने शोर वर्ड ही याद रखना है। ये इनका नाम तो था शोर, मगर इन्होंने शोर कम किया। कैसे कम किया? इन्होंने पॉलिसी ऑफ नॉन इंटरवेंशन को माना। इसके बाद आ रहे हैं नेक्स्ट हमारे विल्सली, विलिसली नाइन सेवनटीन नाइनटी एट से एटीन जीरो फाइव। इनसे हम देखेंगे विल सी, या ऐसे याद रखेंगे कि इनका नाम है will see, we will see you. तो इन्होंने क्या बोला कि आप जो बाकी सब लोग हैं उनके साथ इन्होंने की सब्सिडरी अलायंस। इसका मतलब था कि ये जो बाकी के जो राज्य थे वो इनके, इनके अधीन आ गए, इनके सब्सिडरी बन गए। तो ये इन्होंने बोला कि वी विल सी यू. और इसके अलावा इन्होंने क्या किया, एक Company के सर्वेंट्स को ट्रेन करने के लिए Calcutta में एक कॉलेज भी खोला। इनका नाम हम याद रखेंगे we will see you with subsidiary alliance. इसके बाद जो हमारे नेक्स्ट आ रहे हैं वो है बार्लो। बार्लो, इनको हम याद रखेंगे मार्लो। क्यों? इन्होंने किसको मारा इसमें? इसमें क्या हुई, म्यूटिनी ऑफ वेलोर हुई, जिसमें इंडियन सोल्जर्स ने किल किया इंग्लिश ऑफिशियल्स को, इसलिए इसे याद रखेंगे मार्लो। उसके बाद आ रहे हैं मिंटो। मिंटो को हम याद रखेंगे मिंटो, जो दिमाग की बत्ती जला दे। इनकी दिमाग की बत्ती जली और इन्होंने ट्रीटी की शाह ऑफ पर्सिया के साथ और ट्रीटी ऑफ अमृतसर की रंजीत सिंह के साथ। ये रंजीत सिंह जो उस टाइम पे बहुत ही ज्यादा शक्तिशाली थे, उनके साथ ट्रीटी ऑफ अमृतसर करके पीस स्थापित कर ली। और इन्होंने सर चार METCAFE को रंजीत सिंह की कोर्ट में भेजा। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारे आ रहे हैं वो है एम हर्स्ट। इनको हम याद रखेंगे I am hurt. तो ये किस लिए हर्ट हो गए थे? क्योंकि इनके टाइम पे फर्स्ट बर्मा एंग्लो वार हुई थी, फर्स्ट एंग्लो बर्मीज वॉर, और इसके साथ ही हुई थी म्यूटिनी ऑफ बरक बैरकपुर। तो इसलिए ये हर्ट हो गए, क्योंकि एक तो बर्मा के साथ वार होगी इनकी और एक बैरकपुर की म्यूटिनी होगी। उसके बाद आए हैं बेंटिंक, बहुत ही फेमस हैं किसी भी एग्जाम के लिए, इनको हम याद रखेंगे बैन के साथ, इनके नाम में आता है बैन। तो बैन क्या क्या किया इन्होंने? इन्होंने ठगी को बैन किया, इन्फेंटिसाइड को बैन किया, ह्यूमन सेक्रीफाइस को बैन किया, सती को बैन किया। तो ये सब चीजें बैन करने के कारण ही इनका नाम है बेंटिंक। और इसके अलावा इन्होंने रिफॉर्म किया हिंदू लॉ ऑफ इनहेरिटेंस में। इसके अलावा इन्होंने क्या किया, जो रिफॉर्म किए जुडिशियल और administrative, abolition of provincial courts of appeal and circuit और पावर ऑफ मैजिस्ट्रेट को इंक्रीज कर दिया और इंडियंस को भी जजेस रखा इन्होंने। इसके अलावा इन्होंने रेजिडुअल सिस्टम की इंट्रोडक्शन की, सरदार दीवानी अदालत लगाई इलाहाबाद पे, कोडिफिकेशन ऑफ लॉज की बेंटिक ने, ध्यान रखना है, एक आया था CORNWALLIS Code, अभी आ रही है कोडिफिकेशन ऑफ लॉज। इसके अलावा एजुकेशन रिफॉर्म्स में क्या किया इन्होंने, इन्होंने इंग्लिश को एक्सेप्ट किया। किसकी रिकमेंडेशन थी ये? मैकुले की रिकमेंडेशन थी। इसके अलावा इन्होंने मेडिकल मेडिकल कॉलेज बनाया Calcutta में। तो ऐसे याद रखो कि देखो सती प्रथा थी तो सतियों को जो भी बर्न्स हुए थे जिनके सती प्रथा में, तो उनका इलाज भी करना था, इसलिए मेडिकल कॉलेज की जरूरत थी, वो इन्होंने Calcutta में खोला। तो इन्होंने ये चीज़ें बैन की थी, इसलिए इनको मेडिकल कॉलेज भी खोलना पड़ा। इसके अलावा इंग्लिश को भी इन्होंने अपनी मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन बनाया और कुछ जो थे ऊपर वाले हमने देखे जुडिशियल और एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स किए। उसके बाद बेंटिक के बाद आ रहे हैं METCAFE. तो इनको हम याद रखेंगे प्रेस इन कैफे, क्योंकि इन इन्होंने रिमूव की रिस्ट्रिक्शन जो वर्नैकुलर प्रेस पे कुछ लगा हुआ था कि जो भी वर्नैकुलर प्रेस वाले हैं उनको अपने पेपर्स जो हैं उसकी परमिशन लेनी पड़ेगी किसी भी न्यूज़पेपर में कुछ छापने से पहले, तो वो जो थी इन्होंने ख़त्म कर दी, इसलिए इनको बोला जाता है लिबरेटर ऑफ द प्रेस. इनको हम याद रखेंगे प्रेस इन दी कैफे। उसके बाद आए ऑकलैंड। ऑकलैंड को हम याद रखेंगे ओकलैंड, क्योंकि ये ओक जो वर्ड है पंजाबी का, उसमें ओक का मतलब होता है मुश्किल। तो इनको मुश्किल हुई लैंड में, किस लैंड में? अफगानिस्तान में। क्या क्या मुश्किल हुई इनको कि इनका फर्स्ट अफगान वार हुई और फिर उसके बाद इनको ट्रीटी करनी पड़ी, ट्राई पार्टाइट ट्रीटी, किसके साथ? इंग्लिश रंजीत सिंह और शाह शुजा ऑफ अफगानिस्तान। तो ऑकलैंड जिनको मुश्किल हुई अफगानिस्तान में। उसके बाद नेक्स्ट जो आए हमारे वो है एलन ब्रो, इनको याद रखेंगे एलियन ब्रो। तो ये थे एलियन ब्रो, ये ब्रो मतलब हमारे फ्रेंड थे, ऐसे ब्रो करके हम इसको याद रखेंगे। क्यों थे ये ब्रो? क्योंकि इन्होंने अफगान वार को एंड किया और अफगान वार को, जो भी वार को एंड करता है उसको हम अपना ब्रो मानते हैं। और इसने वार एंड करने के बाद क्या किया, सिंध को मिला लिया ब्रिटिश एम्पायर में। तो एलन ब्रो, एलन ब्रो के बाद आ रहे हैं हार्डिंग। हार्डिंग को हम याद रखेंगे हार्ड इनिंग के साथ। हार्ड इनिंग क्यों हार्ड इनिंग थी इनकी? हार्ड इनिंग थी क्योंकि इनको सिखों के साथ लड़ाई लड़नी पड़ी पहली, फर्स्ट सिख वॉर। तो जो भी, क्योंकि सिख बहुत ही ज्यादा ताकतवर थे इसलिए बेचारों की इनिंग थोड़ी हार्ड हो गई, इसलिए इनका नाम है हार्ड इनिंग। ऐसे करके हम इनको याद रखेंगे।
इसके बाद आ रहे हैं हमारे नेक्स्ट, वो है DALHOUSIE. इनको हम याद रखेंगे डॉल हाउस से। डॉल हाउस, डॉल हाउस क्यों याद रखेंगे? क्योंकि इन्होंने उस टाइम पे ऐसे काम किए जो उस टाइम पे एक तरह से डॉल के जैसे थे। इन्होंने मतलब एक इमेजिनेशन थे, एक इमेजिनेशन, इमेजिनरी काम किए। इन्होंने रेलवे लाइन लेके आए, पोस्ट्स लेके आए, टेलीग्राम लेके आए, तो ये सब कुछ किया डॉल हाउस ने, DALHOUSIE ने। और इन्होंने क्या किया, यूनिवर्सिटीज स्थापित की Calcutta, बॉम्बे और मद्रास। ये तीन नाम आपने इकट्ठे याद रखने हैं, और भी कई जगह पे आएंगे, Calcutta, बॉम्बे, मद्रास। और फिर इन्होंने कॉम्पिटिटिव एग्जाम, किसी के लिए था कि हम इंडियंस के लिए एक ड्रीम था कि हम भी, हम भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स दे सकें इंडियन सिविल सर्विसेज की, तो इन्होंने वो शुरू की कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स डॉल हाउस ने। इसके अलावा क्या किया, ये यंगेस्ट थे ऑफिस ऑफ GOVERNOR GENERAL के लिए। इन्होंने ये बहुत फेमस है doctrine of lapse, doctrine of lapse ही कि जब किसी का कोई आ, किसी भी राजा का कोई लीगल वो हियर नहीं होता था तो उसका अपना अपने में राज्य मिला लिया जाता था, उसको बोलते थे डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स। इससे सबसे ज़्यादा पहले जो हुई थी वो थी रानी ऑफ झांसी, जो इससे अफेक्ट हुई थी। इसके अलावा उन्होंने सेकंड बर्मीज वार लड़ी 1852 में, और इनकी डिज़ायर थी कि बर्मा से सारी की सारी यूरोपियन पावर को निकाल दिया जाए। इसके बाद इन्होंने सेकंड सिख वॉर लड़ी। फर्स्ट सिख वॉर किसकी थी? हार्डिनिंग की, और सेकंड थी इनकी। इसके अलावा हम देख चुके हैं रेलवे लाइन, टेलीग्राफ, पोस्ट, और इसके अलावा ये सब चीज़ें होंगी तो इंजीनियरिंग कॉलेज भी इनको स्थापित करना पड़ा था। फर्स्ट मेडिकल कॉलेज था जो वो था बेनेडिक्ट के टाइम पे, क्योंकि उसने बैन की थी सती प्रथा को, और इनके टाइम पे था DALHOUSIE के टाइम पे फर्स्ट इंजीनियरिंग कॉलेज। उसके बाद आ रहे हैं हमारे कैनिंग। कैनिंग को हम याद रखेंगे केन के साथ। केन, केन मतलब रस्सी। इन्होंने क्या किया रस्सी के साथ? इन्होंने अनेक्स कर दिया अवध को, बांध दिया अपने साम्राज्य के साथ। इन्होंने हिंदू विडो मेरी मैरिज, मैरिज को हम एक बंधन होता है तो उसी ढंग से केन के साथ याद रखेंगे कि हिंदू विडो री मैरिज, उनको दोबारा से बंधन में बांधा इन्होंने। और यूनिवर्सिटीज एस्टेब्लिश की Calcutta, मद्रास और बॉम्बे में, ये हमने पिछली स्लाइड में भी देखा था। तो ये थे सारे के सारे हमारे GOVERNOR GENERALS. आप अगर ऐसी ही और वीडियो देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल फ्री स्टडी सर्कल को यूट्यूब पे। हम ऐसी बहुत सारी वीडियोस आपके लिए बनाने वाले हैं। और इसके अलावा हमारी जो वीडियोस हैं, हमारे लिंक्स हैं, ये शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, ताकि हम सारे वर्ल्ड को तक को बता सकें कि यहाँ पे हम आपके लिए फ्री वीडियोस बना सकते हैं और बना रहे हैं। Thank you very much. Thanks for listening to our video. Thank you.